इस पूरी organization को चलाने के लिए आप नीचे description से हमारे app को download कर सकते हैं जिससे कि law students को, lawyers को और आम आदमी जो law जानना चाहता है वो paid classes का lab ले सकता है नमस्ते सदावत सले मात्रभू में भारत में एक नई उपलब्दी हासिल की उस नई उपलब्दी के advantage और disadvantage हम दोनों पर चर्चा करने वाले हैं हलांकि उसमें political game भी होता ही है लेकिन political नजर रखने वाले criticism करने वाले analysis करने वाले हर एक बात में politics देखते ही हैं दिल्ली Metro Metro train इसी शुरू की जो मानव रही चल सकती है मानव रही train का मतलब हो गया automatic system यह उपलब्दी तो अच्छी है प्रधार मंत्री जी ने कहा कि हम आगे भविश्य में पूरी दिल्ली में मानव रही train चला सकते हैं यह चला देंगे और देश में अन्य train भी मानव रही चल सकती है मानव रही train से मतलब है sensors स्ट्रॉंग होंगे कि वो sensors के base पर चलेगी उनकी coding होगी प्रधान मंत्री जी के इस उद्भोजन में जिसमें उन्होंने जनकपुरी से लेकर और इधर वेटेकन वो जनकपुरी से नोड़ा जाने वाली जो मेट्रो है दिल्ली में उस पर मानव रह चला कर देगा Sunday को प्रधान मंत्री जी ने कुछ अच्छा सा उद्भोधन भी किया होगा उसमें दो विशेश बाते उन्होंने बताई उन्होंने एक बात तो यह कही कि हम एक single car चलाने वाले हैं देश के किसी भी Metro में या ट्रेनों में सफर करने वाले लोग भविश्य में एक काड से शफर कर सकेंगे और एक काड ही वह स्वैफ कर सकेंगे. ऐसा एक सिंगल काड अभी एक्सप्रेस मेट्रो पर शुरू किया, इयरपोर्ट मेट्रो जिसको कहते हैं दिल्ली में, नई दिल्ली से या पीछे से शुरू होती है और जाती है द्वारिका तक. तो उन्होंने कहा कि एक कार्ड होगा, one nation, one कार्ड, हलाकि लगातार प्रधानमंत्री जी के आने के बाद या इस सरकार के आने के बाद हम कोशिश कर रहे हैं कि देश में एक प्रकार का नागरिकता, एक प्रकार के नागरिकों के अधिकार करतब, एक प्रकार के कानून, एक प वद्यप्रदेश में जाए तो वहां के कानून दूसरे हैं और वो कानून से यूस्थरू नहीं है इसलिए बेसिकली देश के सभी विक्ति एक सी विवस्था में आएं इसलिए वन नेशन वन राशन कार्ड की विवस्था की गई अभी फास्ट टैग प्रधान मंत्री जी ने में रहित यानि कि कोई भी आपकी पर्ची नहीं काटेगा देश सफर करें देश आगे बढ़ें इसके दो पहलू है एक पहलू तो यह है कि सारा सिस्टम कमप्रटराइजड होता जा रहा है तो हैकिंग तो नहीं हो जाई दूसरा पहलू यह भी है कि सब कुछ ऐसा हो जाए केला कांक आग overlapping कारें केलिए लोगों कि आवशकता कम हो वह प्रोड़किव कारें है और यह प्रोड़कटिव कारें है इसे देश का विकास होगा हैै प्रोड़क्टिव कारेंगे तो GDP बढ़ेगी लोगों की आवशकता नहीं है बारत इंट्र्पेर्णेएर बनना चाहिए भारत में तरक्की होने चाहिए, हर एक विक्ति कुछ न कुछ बनाए, हर एक विक्ति कुछ न कुछ निर्माड करे, कुछ नए इन्वेंशन करे, कुछ नए कार करे, चाहे वो ओनलाइन इंडस्टी में करे, ओफलाइन इंडस्टी में करे, फिजिकल इंडस्टी में करे, कॉर यू कार बिना फुजीकल, महनत के हो सकता है, तो वैसे कार को करने के, प्रधानमंत्री-जी का मनना है कि उस कार को करने के लिए, कंप्यूटर करेगा, और हम उसके अतरिकतिकार करेंगे, जैसे मेनिफएक्चरिंग सिस्ट्म है, बिन अप्रिदीन महें सकती है, तो हम manufacturing भारत में hub करें, hub लगाएंगे, entrepreneurs बनाएंगे, चोटे-चोटे काम करें manufacturing plant लगातार भारत में लग रहे हैं, electronic के मामले में लग रहे हैं, electricals के मामले में लग रहे हैं यहां तक की metro की coaches, bogey, engine भारत में बनने लगे हैं रेल मेट्रो बड़ी तीजी से बढ़ रही है, और इसके अतरिक्त बहुत सारी चीजों का production भारत में होने लगा है इन चीजों के production का परिणाम यह है, कि भारत आगे बढ़ेगा, exporter बनेगा और भारत के लोग जब खाली होंगे, जब उनके पास समय होगा, तो वो इन इंडस्टीज में इंगेज होंगे, हम सस्ती लेवर प्रोवाइड कर सकते हैं लिखिन जो non-productive कारणे हैं, जिनका कोई production नहीं होता, केबल व्यक्ति को वो employment देते हैं, ऐसे कारणों को थोड़ा सा पीछे रखा जाए, हालाकि यह transition period है, देश को बड़ी समस्य होने वाली होंगी, क्योंकि हमरे देश में हम नौकर बने, ऐसा एक माहोल पिछले 70 वर्ष म में बना, कि हमके बड़ नौकर बने, नौकर से मतलब यह है कि कोई हमको काम बताए, हम उस पर काम करें, और हमको salary मिले, जिससे हम अपने बच्चों का भरण कोशन कर सकें, भारत बैवर्षाली भारत से एक निक्रस्ट और नौकर भारत बनता गया, अभी प्रधान मंतरी ज इंडस्टिल इस था, अपने काम का हुनार वो रखता था, अपने काम में वो माहिर था, जैसे हमने द्वंड विवस्ता के साथ साथ जती विवस्ता शुरू की, वो जती विवस्ता कोच ऐसी शुरू की कि जातियों के work, village industry डबलब की, family industry डबलब की, नहीं कहीं education लेने की ज करने के लिए उसको कहीं से अलग से पढ़ाई की जरुवत नहीं पढ़ती थी वो हमारे हां आटीसंस होते थे और गाउं की जरुवत गाउं में पूरो विलिज एज ग्लोब चलता था उस वेवस्था को मुगलों ने पहले नस्थ किया फिर अंग्रेजों ने नस्थ किया और अंग्रेजों ने सांसकारी के एजुकेशन जो सही में एजुकेशन थी उस एजुकेशन को खतम करके कमाई कैसे हो उसकी एजुकेशन शुरू की कैसे करेंगे उसकी एजुकेशन शुरू की और उसकी एजुकेशन शुरू करने का मतलब यह निकला कि जो लोग डिगरी ले करता है बच्छी जो दिजाइन करता है टावर लोग होते हैं लकिन मेकैनेकों के ऊपर मिकैने को पढ़ाई लिखा है ऊटो मड़ा का उसको बढ़ाकर दिया ठीक है, इसकी अवशक्ता भी है, लेकिन कितनी अवशक्ता है, लेकिन अगर उसको ज्यादा सेलरी मिलेगी, क्योंकि उसने बच्पन से अप्रेंटेशिप नहीं की, बच्पन से उसने वो चीजें बारी गुंड नहीं सीके, उसने केबल और केबल किताब की सिक्षा ली, तो नहीं बना सकता, लेकिन वो इनफोर्स्मेंट बता सकता है, क्योंकि अचे लिए हमें इंजिनेर्स की ज़ुर्वत है, लेकिन हमको जब निव ढलना है, मकान बनाना है, तो फिर हमें मिस्तरी की ही ज़ुर। पड़ेगी, और बहुत सारे ऐसे पॉइंट बनते हैं, जहां प लेकिन यह इलेक्ट्रोनिक में एक बात बिल्कुल कहना कि हम मानव रही चलाएंगे मैं उसका समर्थ तक नहीं हूँ मैं अपना अपना अनुभब बताता हुं मेरे पास एक कार है ऑटोमेटिक गाड़ी है अचे गाड़ी है सिडान है हाइब्रेड है इंजन उसका इंपोर्टित है् लोग कैते हैं कि वह जपानी इंजन है वो भी इंपोर्टिट है गाड़ी बड़ी स्पीड में जारही थी अल्टिनेटर से ही यानि कि अल्टिनेटर में जो बिजली जेनरेट करता है और वो पावरे स्टेरिंग उसमें गाड़ी सौ के लगभग या उससे कम हाईवे पर चल रही थी अचानक उसका जब अल्टिनेटर फेल हुआ बैटरी खतम हुई तो इस्टेरिंग जामसा हो गया गाड़ी सौ पर चल रही थी बहुत मुश्किल हुआ ईश्वर की क्रपा ही रही कि वो गाड़ी को हम किनारे लगा पाए धीरे-धीरे करके क्योंकि उसमें पावर स्टेरिंग था इसलिए वो इलेक्ट्रिक सप्लाई से ही उसकी पावर जेनरेशन होती थी वो स्मूथली चलता था गाड़ी किनारे लगी तो गाड़ी खड़ी हो गई तो मालूम पड़ा कि ईश्वर ने करपा की और उस करपा से ही अपना बचाव हुआ अब इस गाड़ी को अगर आटोमेटिक बना दिया जाए आटोमेटिक मतलब मानव रहित और हम सब बैठे हों और अचानक इस तरह की कैजुवल्टी इसमें आ जाए हूँ विल कंट्रोल इट अगर हम उसमें कंट्रोल नहीं बिठाएंगे तो उसको कंट्रोल कौन करेगा यह सवाल है इसलिए एक विक्ति का हम कह रहे हैं कि जो इस्टाफ 15 का होता था उसको मत रखिए लेकिन एक विक्ति का होना आवश्यक ह है क्योंकि electronics का काम है automatic का सिस्टम है यह किस स्टेच पर फैल हो जाए कैसे फैल हो जाए और किन प्रसितियों में फैल हो जाए कुछ पता नहीं बहुत वेल प्रूव्ट होते हैं आप उसकी बड़ी रिसर्च एक कि जाती है बहुत अच्छा कि जाता है लेकिन फिर भी यह लेन चलता है, आटमेटिक ही होता है, लगबग नीचे एर कंट्रोलर भी बैठा होता है, जो उसको कंट्रोल करता है, फिर भी हमें पाइलेट की जरुत पड़ती ही है, क्यों? क्योंकि इमर्जेंसी में जैसे ही एर कंट्रोल यहां से टूटेगा, लिंक टूटेगा, है कि हम नीचे से कंट्रोल कर लेते हैं, उसको जहां चाहें वैसे घुमा लेते हैं, मंगल मिशन आपको याद होगा, अगर मानव होता उसमें, या वहां ऐसी परसेती होती कि कोई एक विक्ति उसमें जा सकता था, तो शायद उसका जो आधा हिसा फेल हुआ, वो नहोता, ल मंगल मिशन में हम नहीं बिठा सकते थे किसी को, इसलिए ठीक है कि वो मानव रही था, उसमें कोई पैसेंजर भी नहीं था, वो तूट गया, कोई फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन जहां पर पैसेंजर्स की बात आती है, वहां मुझे लगता है कि ये मेरे लिए एक मिल हैं, जिनके पास उच्छ क्वालिटी की टेक्नलोजी है, जो बुलट ट्रेंज चलाते हैं, जो मानव रही ट्रेनें चलाते हैं, वो हमारे पास है चमता, लेकिन सोचना ये अवश्य होगा कि उन चमताओं के बाब जूत, ये सारा इलेक्ट्रोनिक मामला है, संसार में ट टेक्नलोजी होती है, वो भी टेक्नलोजी में माहर होते हैं, क्योंकि वो मानसिक रूप से टेरेस्ट होते हैं, एजुकेशनली टेरेस्ट नहीं होता, एजुकेशन लेने वाले को अब अच्छा या बुरा नहीं कह सकते हैं, आज की एजुकेशन का मतलब सिर्फ इतना सा है कि हम कमाई कैसे करें, अब इसमें अच्छे और बुरे, गुड और बैड, जो इविल इंटेंशन के साथ टेक्नलोजी जानना चाहता है, वो टेरेस्ट बनता है, जो गुड इंटेंशन के साथ चाहता है, वो देवता बनता है, टेक्नलोजी दोनों के पास होती है, दैत और द का सामना करना ही पड़ेगा वो चाहें संसार का सबसे बड़ा राजा तीनों लोकों का स्वामीर रावड क्यों नहीं लेकिन फिर भी ये तो हमको उपलब्धी तो ठीक है पर तो मुझे लगता है कि इस विश्य पर विचार हमको ये जरूर करना चाहिए कि क्या हम मानव रही ट्रेने चलाएंगे ट्कलोजी है वह आटोमेटिक चले अच्छा है सब कुछ ठीक चल रहा है लेकिन एक विक्ति उसकी देखरेक के लिए होना चाहिए जिसके हांत में फाइनल कंट्रोल हो बिल्कुल वैसे जैसे आगे से ट्रेन चलती है चलाने वाला ड्राइवर होता है फिर भी पीछे हम एक गाड बिठाते ही है उसके पास इमर्जनसी गाड के पास इमर्जनसी ब्रेक होती है अगर आगे से कोई समस्या आ जाए चलाने वाला ड्राइवर के समस्या आ जाए या इंजन में कोई समस्या आ जाए उसमें कुछ प्राब्लम हो तो फिर ये पीछे जो गार्ड बैठा हुआ है जो एमर्जनसी ब्रेक लगा कर गाड़ी को रोक सके इसलिए हम उसको एक्स्ट्रा बिठाते हैं अदर्वाइस पीछे क्या जरूरत है कि हम गार्ड को बिठाएं ट्रेन जा रही है चलाने वाला चला रहा है जा रही है जाने दो लेकिन हम गार्ड बिठाते हैं इसलिए मानव रही ट्रेनों में भी गार्ड बिठाना जरूरी है मुझे लगता है दूसरा दिली मेट्रो पर क्रेड़ लेने के लिए लोगों न कहा कि केजरिवाल क्रेड़ लेने चले आए मुझे नहीं लगता कि केजरिवाल क्रेड़ लेने जैसे मुझे हर और हर्श और लास है कि हमारे देश में ये टेक्नलोजी विक्सित हो गई है और इतनी टेक्नलोजी है कि हमारे देश में मानव रही ट्रेने बना सकते हैं चला सकते हैं और चलाने लगे हैं विश्व में हमारी धाक बनाता है विश्व में हमारी स्थिति को स्ट्रॉंग करता है विश्व हमारा लोहा मानना शुरू करता है, इसी प्रकार मुझे लगता है कि दिली के मुख मंत्री ने जब हर्ष उल्लास किया कि हमारी दिली बड़ी सुन्दर हो गई है, और हमारी दिली में एक और उपलबधी प्राप्त हो गई है, तो फिर हमें लगता है कि उनको भी अगर हम किसी भी विक्ति के पीछे ही पढ़ जाएंगे, तो हम उसको सुधरने का अफसर कभी नहीं देंगे, हो सकता है कि किजरिवाल ऐसा कहते हैं, हमको एप्रिशेट करना चाहिए, किजरिवाल जी को भी खुशी हुई, आओ हम मिलकर दिल्ली अच्छी बनाएं, हम सब मिलकर दिल्ली अच्छी बनाएं, या हम अपने देश को बहुत सुन्दर बनाएं, यह सब कुश हम करेंगे, इसलिए मेरी इन बातों को ध्यान में रखते हुए, यही सरकार ने यह यूजना लाई होगी, और जैसा मैं कह रहा हूँ कि हमें गर्वानवित होने की अवशक्ता है, गर्वानवित करने के लिए प्रधान मंतरी जी ने ऐसा उधगाटन करके चलाया होगा, किन्तु बिल्कुल मानव रहे ट्रेंट नहीं चलायी होगी, उसमें कोई न कोई गार्ड जरूर बिठाया होगा, थैंक यू वेरी मच, यदि आप लॉपढ़ना चाहते हैं, तो कहीं और क्यों जाना, हमरे एप को डॉणलोड करें और लॉपढ़ें,